तो कैसे हैं आप सब? नेटवर्क ट्रेनिंग्स बाय कुलदीप में मैं कुलदीप आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं ऐसे एक नई वीडियो में। और देखिए, काफ़ी टाइम से मुझे ये आ, मिल रहा था रिस्पॉन्स और कमेंट्स भी थे कुछ कि सर आप ccna करवा रहे हैं और सब कुछ सही है, पर कुछ लोग हैं जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं, राइट, नेटवर्किंग में और इस लाइन में करियर बनाना चाह रहे हैं, जो इंटरेस्टेड हैं। तो ये जो आप यूज़ करते हैं Packet Tracer ना, तो इसका थोड़ा सा बारीकियां और बता दीजिए अच्छे से। जैसे आप करते हैं वो समझ तो आता है, लेकिन इसके जो फीचर्स हैं Packet Tracer के, वो हमें अच्छे से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं हम लोग। तो okay, I can understand that. और ये शायद मैंने थोड़ा सा ओवरलुक कर दिया इस वाले पार्ट को। मैंने सिर्फ वो डाउनलोड कैसे करें और उसको यूज़ करना कैसे स्टार्ट करें Packet Tracer को, उतना सिर्फ वो छोड़ा था उस वीडियो में। तो चलिए रिज्यूम करते हैं इस वाली वीडियो में how to use packet tracer, right. तो कैसे डाउनलोड करना है और कैसे Install करना है वो हमारी एक सेपरेट वीडियो है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आप वो चाहे तो देख सकते हैं एक बार। बट यस, इस वाली वीडियो में हम डाउनलोड की और Install की बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ बात करने वाले हैं Packet Tracer को बिल्कुल कोर तक अच्छे से यूज़ कैसे करें, राइट। तो सबसे पहले इसका इंटरफेस समझते हैं एक बार। देखिए, पुराने वाले अगर आप देखेंगे, जैसे मैं अगर आपको, मेरे पास काफ़ी सारे पड़े हुए थे रिसेंटली, अभी हटा के मैंने सिर्फ दो रखे हैं। तो यस, मैं एक बार थोड़ा सा कंपेयर करके दिखाता हूँ आपको पहले वाले Packet Tracer वर्जन में और इस वाले में। जो मैं बताने वाला हूँ वो हमारा रहेगा सिर्फ लेटेस्ट वर्जन, राइट। तो दोनों सिस्को है। सिस्को ने क्या है, देखिए, जो आपके बेसिक ccna लेवल के जितने प्रैक्टिकल्स हैं उनको करने के लिए आपको रियल डिवाइसेज ना खरीदने पड़े, उसके लिए उन्होंने ये सिमुलेशन सॉफ्टवेयर बनाया है। देखिए, इसमें थोड़ा ये जो वर्किंग एरिया है ना आपको ज़्यादा मिलता है। बाकी आपको फाइल, एडिट ऑप्शंस, यहाँ पे पैकेट की डिटेल, नीचे डिवाइसेस की डिटेल, और ये आपको ये जो टास्क बार, आपका टाइटल बार, ये सब कुछ ऑलमोस्ट क्या है सेम मिलेगा। देखिए कुछ यहाँ पे है इसमें, और अगर इसमें देखेंगे आप तो आपको ये देखिए थोड़ा इस तरह से दिखेगा, right. So I won't say कि भाई आपको यूज़ करना ही है, पुराने वर्जन आप चाहे बेशक मत यूज़ करिए। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं, हेल्प में जाके अबाउट में जाएंगे तो इसका आपको लेटेस्ट करंट वर्जन ये दिखा देगा, right. So it should be, ये मैं फुल स्क्रीन नहीं देख पा रहा हूँ ना, सो जस्ट अ मिनट। ओके, तो आप देखना एक बार ज़रा अपने वाले में ना, ताकि मुझे वो अबाउट में जाके नीचे लिखे, नीचे ऐसे लिखा मिलेगा 7.1.2 या जो भी रहेगा। ओके ओके then, तो यहाँ पे देखिए फाइल में ये वही जो किसी भी एक नॉर्मल सॉफ्टवेयर में मैं आपको मिलेंगे। न्यू अगर फाइल ओपन करनी है, कोई पहले से अगर आपकी सेव है कोई फाइल तो वो आपको अगर ओपन करनी है, जैसे मान लो मैंने ये बहुत सारी ऐसे फाइल्स पहले सेव की हुई है तो इनको मैं डायरेक्ट ओपन कर सकता हूँ ताकि टोपोलॉजी क्रिएट करने का मेरा टाइम बच सके, और ऐसा बहुत बार हमें ज़रूरत पड़ती भी है, राइट।
तो रिसेंट फाइल जिन पे आप अभी काम कर रहे थे सेव करना है अगर आपको, जैसे वही कंट्रोल एस, राइट। तो किसी भी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की तरह ये सारे फीचर आपको सेम मिलेंगे। सेव एज करना है, राइट, एग्जिट करना है। इसका जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ पे है आपकी, इस ऑप्शंस में, जो Packet Tracer की मेन स्ट्रेंथ है प्रेफरेंसेस के अंदर, राइट। तो इन पे मैं बाद में जाऊंगा एक बार। यहाँ पे देखिए वही सेम है आपके न्यू, फिर open, okay one by one हम बात करेंगे। थोड़ा सा पहले एक बार नीचे वाली स्ट्रिप पे आइए ज़रा, यहाँ पे देखिए नेटवर्क डिवाइसेस। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट सारे जो Packet Tracer है राउटर को उठाएंगे। तो राउटर की भी अलग अलग सीरीज़ हैं, जैसे अगर आप हमारी वीडियोस रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो राउटर के टाइप्स जब हमने बात करी थी तो उसमें ब्रांच राउटर, फिर आपके सर्विस प्रोवाइडर लेवल की एज राउटर या बैकबोन राउटर। तो Packet Tracer में आपको जनरली मिलते हैं जो आपके लोअर एंड के राउटर्स हैं, जो ब्रांच राउटर हैं आपके, तो ये वही मिलेंगे। तो जैसे मैं लेता हूँ अट्ठाईस ग्यारह, तो सेलेक्ट कैसे करना है इसका आपके, आपको जस्ट क्या करना है, जो भी डिवाइस आपको चाहिए है उसके ऊपर आप लेके जाइए। जैसे मैं यहाँ पे लेके गया अपने माउस को, क्लिक करिए, राइट, और बाहर वर्किंग एरिया में ले जाकर आपको जो प्लस का सिंबल दिख रहा है उस पर आप जो माउस का आपका लेफ्ट क्लिक है उस पर प्रेस करिए। तो इस तरह से आप कोई भी डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, अब जैसे मान लो आपने ये डिवाइस सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद आपको इन दो डिवाइसेस को जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए, अच्छा टोटल डिवाइसेस एक बार आप देख लो। जैसे इस पे क्लिक करोगे ये स्विचेज हैं आपके, उनतीस साठ है, ये आपका स्विच है, ये एल थ्री के स्विच है आपके। फिर हब्स, ये आपको हब मिलेंगे यहाँ पे, रिपीटर और हब, राइट। फिर आपको ये वायरलेस के डिवाइसेस मिलेंगे, यहाँ पे आपको सिक्योरिटी के डिवाइसेस मिलने वाले हैं, और ये आपको वैन के या फिर इंटरनेट जो आईएसपी के बोलते हैं, राइट। फिर ये तो हो गया आपके डिवाइसेस जो नेटवर्क में यूज़ होते हैं। फिर ये एंड डिवाइसेस, मान लो जैसे आपने एक स्विच ले लिया था सिंगल। अच्छा एक और चीज़ समझिए, जब आपको एक से ज़्यादा डिवाइस एक ही साथ सेलेक्ट करना हो, जैसे मैं क्या करता हूँ, देखिए एक बार देख पा रहे हैं, मैं एक ही बार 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 लेफ्ट क्लिक करे जा रहा हूँ और बहुत सारे स्विचेज आ जा रहे हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल का इस्तेमाल। ये जो प्लस आ रहा है इसको हटाने के लिए देखिए, अगर आप बाहर कहीं भी क्लिक करेंगे ना स्विच ही क्लिक होगा। इससे बाहर आने के लिए आप ये देखिए, दिख रहा है आपको सेलेक्ट, तो एस्केप या सेलेक्ट, या तो इस पर क्लिक करिए या फिर आप एस्केप जो आपके कीबोर्ड पे की है उसको प्रेस करिए, राइट। अब ये बहुत सारे स्विच हो, हो चुके हैं, मुझे नहीं चाहिए तो मेरे को ये डिलीट करने हैं बहुत सारे। ये दिख रहा है क्रॉस आपको, तो क्रॉस पे जाइए और इनको वन बाय वन डिलीट कर दीजिए। एस्केप करता हूँ, जैसे आपको बहुत सारे डिलीट करने हैं, ये सा ये सब करने हैं, तो सेलेक्ट करिए इनको और डिलीट कर दीजिए, एंटर या येस, समझ सकते हैं, तो यू कैन डिलीट दैम. तो ये थोड़ा सा अरेंज करता हूँ मैं। तो दो राउटर लिए हैं मैंने, दो स्विच लिए हैं। अब इनको क्या बोला था मैंने, कंट्रोल की हेल्प से। कैसे, आप क्या करिए, कंट्रोल दबाइए, कीबोर्ड पे दबाया, ओके मैं दबाता हूँ, और फिर आप डिवाइस पे क्लिक करिए। कंट्रोल नहीं छोड़ना है, कंट्रोल दबा के रखिए और डिवाइस पे क्लिक करिए ऐसे।
राइट। अब आप जैसे ही बाहर क्लिक करेंगे, देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे क्लिक करने के। तो ऐसा कब होगा, कंट्रोल प्लस डिवाइस पे क्लिक एक साथ, उसके बाद क्लिक, अ, कंट्रोल को छोड़ दो और बाहर क्लिक करना स्टार्ट करो। और इससे बाहर आना है अगेन वही आपको फिर एस्केप दबाइए या फिर यहाँ पे न्यूट्रल पे क्लिक करिए। डिलीट करना है सबको सेलेक्ट करिए और कीबोर्ड का डिलीट बटन भी आप यूज़ कर सकते हो। कीबोर्ड से डिलीट दबाइए, एंटर करिए, खत्म, एस्केप। तो बहुत सारे काम आप इसके कीबोर्ड से भी कर सकते हो Packet Tracer के। तो अभी तक हमने क्या देखा, कोई भी डिवाइस सेलेक्ट कैसे करें, मल्टीपल डिवाइसेस कैसे सेलेक्ट करें, राउटर लिया और स्विच लिया, सिर्फ इतना हमने अभी तक बात की है। अब इनको केबल से जोड़ना है, ओके। तो फिलहाल मैं एक एंड डिवाइस और ले लूँ, एंड डिवाइस जो आपके स्विचेस के नीचे लगते हैं। तो ये दिख रहा है आपको एंड डिवाइसेस, जहाँ पे आपको पीसी सर्वर बना मिलेगा। तो यहाँ पे आपके काम के हमारे जो रहेंगे जनरली पहले तीन ही रहते हैं जो हमें यूज़ करने रहते हैं Packet Tracer में, एक आपका पीसी, एक लैपटॉप और एक सर्वर। तो मैं क्या करता हूँ, एक मैंने यहाँ पे लिया पीसी, एक मैंने यहाँ पे लिया लैपटॉप और इस साइड पे ले लिया एक सर्वर, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए या दोबारा क्लिक कर लीजिए। ओके, थोड़ा सा टोपोलॉजी अरेंज करते हैं, एक बार सेलेक्ट करके थोड़ा सा इसको मैं मिडल पे ले आता हूँ इस तरह से और फिर बाहर क्लिक करता हूँ, ठीक। तो इस तरह से आप अपनी टोपोलॉजी को मैनेज कर सकते हैं। अच्छा, अभी केबल्स लगानी है आपने, केबल पे क्लिक करेंगे। अब आपको ना ये पता रहना चाहिए कि किस डिवाइस के बीच में किस तरह की केबल लगती है। अगर नहीं पता तो ये फीचर दिख रहा है पहला जो आपको ये लाइटनिंग का सिंबल जो है ना, तो नीचे क्या लिखा देखिए, टास्क बार के मिडल में जो मेरी बॉटम वाली स्क्रीन है लैपटॉप की, ऑटोमेटिकली चूज कनेक्शन टाइप, तो ये खुद सेलेक्ट करके दे देगा आपको। कैसे क्लिक करेंगे, अब देखिए मैंने सिंगल क्लिक किया है, कंट्रोल के साथ नहीं किया, तो ये एक ही डिवाइस के लिए आएगा। ये देखो वो समझ गया होगा कि भाई स्विच के और पीसी के बीच में स्ट्रेट केबल लगनी है तो स्ट्रेट चुनी है उसने। सिंगल था, फिर लैपटॉप और पीसी के बीच में भी आपका, सॉरी लैपटॉप और स्विच के बीच में स्ट्रेट केबल। अब राउटर टू राउटर देखिए क्या रहेगा आपका, क्रॉस केबल, तो उसने खुद से उठा ली, ठीक है। तो ये क्रॉस केबल ही है, बट आप और कंफ्यूज मत होना इसको लेके। जो पुराने Packet Tracer वाले हैं ना, देख इस पे मैं आपको दिखाऊं, अगर एक राउटर लिया और दूसरा राउटर लिया आपने, इनके बीच में अगर आप ऑटोमेटिक केबल लगाते हैं तो आपको क्रॉस का सिंबल दिखाता था पहले, पर अभी नहीं, अभी ये थोड़ा सा जी एन एस थ्री को फॉलो करते हैं, बट यस क्रॉस केबल ही है आपकी ये वाली, डोंट वरी। तो ये मैं अभी वन बाय वन कर रहा था, अगर आपको मल्टीपल सेलेक्ट करने तो क्या दबाना होगा, कंट्रोल। देखिए ज़रा, कंट्रोल प्लस ये वाला, ओके। अब देखो बार बार सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा आपको इस तरह से।
तो I would recommend कि जब आप आ, नया यूज़ करना स्टार्ट कर रहे हैं Packet Tracer और अपना नेटवर्किंग में अभी आपका हाथ साफ नहीं हुआ, तो अब मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि आप ऑटोमेटिक पे जाइए, नहीं, मैं कहूँगा कि आप सारी केबल खुद लगाइए, चाहे गलत ही हो आपकी, राइट। तो उससे क्या होगा, आपका ये जो हैबिट है ये बनेगी, आपको याद रहेगा कि किस डिवाइस के बीच में कौन सी कम्युनिकेशन केबल यूज़ होनी है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है अक्सर। तो मैं क्या बोलता हूँ, जैसे मुझे स्ट्रेट केबल लेनी है यहाँ पे सभी जगह, सिर्फ राउटर टू राउटर ही क्रॉस लगेगी, बाकी हर जगह स्ट्रेट लगनी है। तो मैं स्ट्रेट पे कंट्रोल प्लस स्ट्रेट पे क्लिक करूँगा, कंट्रोल प्लस स्ट्रेट केबल। उसके बाद ये देखो, इसके फास्ट इथरनेट स्विच का आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, बट डॉक्यूमेंटेशन इजी करने के लिए पहले पोर्ट से सेलेक्ट करिए। फिर आपको इसका एक ही, देखिए पीसी पे और लैपटॉप पे तो एक ही आर जे फोर्टी फाइव का पोर्ट होता है, स्विच पे लगाया। फिर स्विच पे अपलिंक होता है, देखिए जब भी स्विच टू स्विच या स्विच टू राउटर जोड़ना हो तो आपको अपलिंक हाई स्पीड वाले पोर्ट यूज करने रहते हैं। ओके देन फास्ट इथरनेट, ऐसे ही आपको सर्वर से स्विच पे करना है और स्विच से आपको राउटर पे करना है, राइट, लाइक that. अब क्रॉस केबल लेता हूँ, सिंगल ही लगानी है सिर्फ, राउटर टू राउटर इस तरह से, फाइन। अभी देखिए इसमें दिखाएगा आपको, ठीक है। तो अच्छा एक और चीज़ बता देता हूँ यहाँ से मैं आपको कि राउटर टू राउटर उसने जो स्ट्रेट ले लिया था तो दैट विल वर्क. हमने किसी एक वीडियो में बात की हुई है जब भी हम बेसिक पढ़ रहे थे या स्पीड्स के बारे में बात कर रहे थे डिवाइसेस की, कि ये जो डिवाइसेज हैं इनमें ना एक फीचर आता है ऑटो एम डी I x का, auto media dependent inter exchange. वो क्या करते हैं, स्ट्रेट और क्रॉस का अभी एज सच कोई कंसेप्ट है नहीं, डिवाइसेज अपने आप से स्मार्टली पिन की जो लोकेशन है, पिन आउट्स है, उनको चेंज कर लेते हैं। बट यस, आपको अपने एग्जाम के इंटरव्यू के हिसाब से पता होना चाहिए कि स्ट्रेट केबल कब यूज़ करना और क्रॉस केबल कब यूज़ करना। पर अगर इंटरव्यू वाला बोलता है कि क्या ऐसा ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि आप क्रॉस केबल लगा दोगे स्ट्रेट की जगह तो चलेगा नहीं, नो डाउट चलेगा, बट यस, लेकिन कंसेप्ट कौन सा होगा एम डी I x का, और वो devices should be supportable on that technology, वो टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करने चाहिए वो वाले डिवाइस, वो वाले पोर्ट। ओके ठीक है। अच्छा ये तो हमने अभी बात क्या कि डिवाइसेस कैसे लें, केबल्स कैसे लगाएं, ये ऑटोमेटिक के लिए है, यही आपको यूज़ करनी ज़्यादातर जब आप एक्सपर्ट हो चुके होंगे। शुरू में आपको स्ट्रेट लेनी है, यहाँ से देखिए कॉपर स्ट्रेट थ्रू और ये आपकी कॉपर क्रॉस ओवर, इन्हीं से आपका रहेगा जब आपको राउटर टू राउटर वैन में जोड़ने होंगे। सपोज अगर मैं क्या करूं, देखिए ये तो मेरे को करवाना था ईथरनेट का कम्युनिकेशन दो राउटर के बीच में लैन में, पर अगर यही राउटर मुझे वैन में जोड़ना है एक सीरियल लिंक के थ्रू, ओके, जैसे ये ले चुका हूँ मैं। इनमें मेरे को चाहिएगा सीरियल केबल। ओके, ये हम बाद में किसी एक वीडियो में बात करेंगे, वो आप ज़रूर देखना, तो उसमें क्लियर होगा। अब यहीं से जैसे मैं देखता हूँ, केबल पे गया, सीरियल पे, राउटर पे क्लिक किया, यहाँ पे आपको सीरियल नाम का कुछ भी लिखा हुआ नहीं आ रहा है, है ना। तो हम क्या करें, देखो इस वाले पे देखता हूँ, 43 वाले पे, इसमें भी सीरियल का कोई पोर्ट नहीं है। कैसे दिखाएगा, ये देखिए राउटर पे क्लिक करिए और इस वाले राउटर पे जाइए, पीटी पॉइंट राउटर पे क्लिक करेंगे, केबल, सीरियल केबल, इस पर क्लिक करो, ये देखो दिख रहा है serial two by zero, serial three by zero. इस तरह का सीरियल इंटरफेस दिखना चाहिए आपको। ये सीरियल इंटरफेसेस क्या है ये सब आपको पता चलेगा जब राउटर वाली वीडियोस आप देखेंगे। वहाँ पे राउटर आइडेंटिफिकेशन के नाम से एक वीडियो होगी, उसमें हमने इन पोर्ट्स के बारे में डिस्कस किया हुआ है, सब पोर्ट के बारे में, राइट। तो इस पर क्लिक करेंगे जैसे ही, पर उधर तो सीरियल का पोर्ट है ही नहीं, कहाँ लगाएंगे, राइट। तो इसको एस्केप करते हैं और डिवाइस में पोर्ट कैसे ऐड करने हैं वो हम देखते हैं। इन राउटर को बोलते हैं मॉड्यूलर राउटर, जिनके अंदर आप पोर्ट लगा सकते हो। जैसे ये आठ सौ उनतीस वाला राउटर है, इसके अंदर आपको कोई जगह नहीं दिख रही पोर्ट लगाने की, तो इसमें आप नहीं लगा सकते। बट यस, इसमें ट्राई करता हूँ एक बार। यस, इसमें जगह है। आप राउटर को बंद करे बिना पोर्ट नहीं लगा सकते, पहले आपको राउटर बंद करना पड़ेगा। फिर मान लो इसमें देखिए सीरियल की जगह है, नो, तो लेट मी ट्राई ये वाला पोर्ट। ओके, ऑन करते हैं एक बार और फिर सीरियल केबल लेते हैं, राउटर पे सीरियल और इस राउटर पे सीरियल। ये देखिए इस तरह से आप सीरियल केबल भी लगा सकते हो दो राउटर के बीच में पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन के लिए। तो पोर्ट कैसे लगा सकते हो आप डिवाइसेस में, राउटर पे क्लिक करेंगे, राउटर को बंद करेंगे, पोर्ट देखिए Packet Tracer में जो रिकमेंडेड है आप लिख लेना, ऊपर से देखिए one two three four five six seven, ये वाला पोर्ट आपको लेना है। फ़ायदा क्या है, इसमें आपको दो पोर्ट मिलते हैं सौ सौ एम बी पी एस के, बाकी सब में इसमें देखो इसमें वन पोर्ट है सी, और इसमें आपको इथरनेट के मिलेंगे सिर्फ दस एम बी पी एस की। तो यहाँ से आपको सौ एम बी पी एस के भी मिलते हैं और दो पोर्ट भी मिलते हैं। तो जब भी लैन के पोर्ट ऐड करने हो आपको चूज करने हैं ये वाले N M two F E two W. N M means network management, F E means fast ethernet के दो, राइट। और उसके बाद जब आपको सीरियल पोर्ट लगाने हैं, मान लो अगेन सीरियल के लिए आपको ट्राई करने हैं ये वाला विक टू टी, या तो ये वाला, नहीं तो फिर ये एच विक टू टी। तो जैसे ये वाला चूज़ करेंगे आप, यहाँ पे लगाएंगे, ऑन करेंगे। अच्छा एक और चीज़ समझिए, जब आपका राउटर काम कर रहा है, आपने कॉन्फ़िगरेशन की है, तब आपको उसको बंद करके दोबारा से नहीं लगाना है, क्योंकि सारी कॉन्फ़िगरेशन आपकी उड़ जाएंगी। उसके लिए आपको क्या करना है, पहले सारी कॉन्फ़िगरेशन सेव करिए और फिर ही आप कोई मॉड्यूल लगा सकते हैं, चाहे Packet Tracer हो चाहे आपका रियल राउटर हो। समझ पा रहे हैं?
ओके then, तो अभी तक हमने क्या क्या किया है, डिवाइसेस कैसे सेलेक्ट करें, दूसरा हमने क्या किया, केबल्स कैसे लगाएँ, तीसरा हमने क्या लिया, मैनुअल केबल कैसे सेलेक्ट करें, राइट। फोर्थ हमने क्या जाना, टाइप्स ऑफ केबल, कौन से डिवाइसेस के बीच में कौन सी केबल लगती है। फिफ्थ हमने अभी तक क्या जाना है, राउटर के अंदर पोर्ट कैसे ऐड करें, एक्स्ट्रा राउटर को बंद करेंगे, इथरनेट का लगाना है तो two M, N M two F E two W वाला लगाना है, और अगर सीरियल लगाना है तो आपको विक टू टी या H W I C two T वाला लगाना है, ठीक है। और फिर फाइनली हमने क्या किया है, देखिए आई थिंक यही हमने अभी तक पढ़ा है। अच्छा, अभी थोड़ा सा और इसके एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखिए लॉजिकल है ये जो अभी आपको दिख रहा है, फिजिकल में जाइए ज़रा एक बार। फिजिकल में ये जो ब्लैक बॉक्स दिख रहा है इस तरह, इस पर क्लिक करिए, फिर ब्लैक पे क्लिक करिए, यहाँ पे आपको ना एक्चुअल रैक मिलेगा, जो फिजिकल रैक, इस पर क्लिक करिए, दिख रहा है वायरिंग क्लोजेट, क्लिक करेंगे अगर आप, ये देखिए तो कंपनीज में ना ऐसे रैक रहेंगे। तो देखिए हमने क्या क्या लगाया था वहाँ पे, ये तो पावर डिस्ट्रीब्यूशन, ये देखिए बहुत ज़रूरी है। जो रैक मिलेगा ना आपको ऐसे कंपनी में, उसमें ऐसा नहीं है कि भाई एक स्विच इसमें पावर ली अलग से लगाया दीवार पे, नहीं, दीवार पे एक आपकी वॉल रहेगी, सॉरी वॉल नहीं रहेगी, वॉल पे एक प्लग रहेगा, वहाँ से आपको स्पेशली देखिए रैक में कितनी सारी पावर, 1 2 3 4 5, सब समझ पा रहे, 20 20 40 40, आपको इस हिसाब से ये पावर की स्पेशली सॉकेट लगे मिलेंगी। मीन्स ये जो डिवाइस है इसकी ये जो पावर केबल है इसी पे लगे, आपको डिवाइसेस को पावर देने के लिए बाहर केबल नहीं लेके जानी कहीं पे भी, ठीक है। और ये बाकायदा अलग से इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट वाले उनको आप बोलते हैं कि मेरे को इतने डिवाइस लगाने हैं और एक डिवाइस की इतनी पावर कंजप्शन है, 10 डिवाइस है तो इनकी टोटल इतनी होगी, तो मुझे इस रैक में इतनी टोटल पावर चाहिए। तो वो आपको इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रिकल है डिपार्टमेंट वाले, वो आपको इस रैक पे उतनी पावर दे के जाएंगे, राइट। उसके बाद आपको ये डिवाइसेज उसके हिसाब से लगाने हैं। ये देखिए हर जगह लिखा मिलेगा 220 240, कोई डीसी पे चल रहा है, कोई एसी पे है, ये सब। और दूसरी चीज़ फिर क्या मिली आपको, राउटर 0, ये पहला राउटर था हमारा, और ये इसके दो पोर्ट हमने यूज़ किए हुए हैं। इस पर ये एक हमने लगाया हुआ एक्स्ट्रा लैन कार्ड, ये हमने वैन कार्ड लगाया है। फिर ये 829 का राउटर था, और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। देखिए केबल ये यहाँ से यहाँ जोड़ा है और ये यहाँ से यहाँ जोड़ा हुआ है। फिर ये हमने दूसरा राउटर लिया था, मुझे सीरीज़ नहीं ध्यान है कौन सी। फिर ये दो स्विच हमने लिए हैं, एक ये पीसी लगाया हुआ है, देखिए पीसी के केबल कहाँ गई हुई है आपकी, स्विच पे गई होगी ज़रूर। ये देखिए ये स्विचेस कनेक्ट है, और ये अपलिंक पोर्ट ये कहाँ है, स्विच टू राउटर जुड़े हुए हैं दोनों, है ना। ओके, तो जो ग्रीन है मीन्स वो आपका रनिंग मोड में है। फिर ये सर्वर है, देखिए सर्वर से हमने कहाँ पे जोड़ा हुआ है, हमारे स्विच पे जोड़ा है। तो इस तरह से आपको अपने रैक में जितने भी डिवाइसेज हैं वो सारे देखने को मिलेंगे। तो Packet Tracer में यस ये एक ब्यूटी है, आप फिजिकल व्यू भी देख सकते हैं या फिर आप लॉजिकल व्यू भी देख सकते हैं। ओके, तो इसकी हेल्प से ना आप अपना एक नेटवर्क डायग्राम भी प्रिपेयर कर सकते हैं।
तो फिर क्या आता है, देखो पैकेट आप भेज सकते हैं। अभी तो मैंने कोई आईपी दी नहीं हुई है, बट यस ये एक पैकेट रहता है और ये एक पैकेट रहता है, ठीक है। पैकेट का मतलब क्या हुआ, मान लो जैसे मैं, ठीक है, ये स्विच का ही लेता हूँ सिर्फ कनेक्शन, इतने वाला लैन की कनेक्टिविटी चेक करते हैं। चला चलिए ज़रा इस पे एक आईपी दीजिए, पहले पीसी पे 10.1 और दूसरे पे 10.2। देखिए 10.1, ओके, इसी को कॉपी पेस्ट करता हूँ दूसरे वाले पीसी पे, कंट्रोल वी, 10.2 या 10 भी कर सकते थे आप। अच्छा, अभी आपको ना कनेक्टिविटी चेक करनी है दो डिवाइसेस के बीच में, तो आप दो तरीके से कर सकते हैं। कैसे, ये देखिए इधर आप जरा, ये दिख रहा है एरो का सिंबल, अभी एक इधर है राइट की साइड में, क्लिक किया, अभी ये कहाँ पे है आपको लेफ्ट की साइड में। तो आपको अगर ये ना दिखे ना तो यहाँ से लेके आना, मैं बताऊंगा अभी, पहले पिंग से कनेक्टिविटी चेक करते हैं एक बार। कहाँ पे जाना है आपको। अच्छा देखिए एक और चीज़ बताता हूँ आईपी डालने के लिए, पीसी पे क्लिक किया, आईपी कैसे डालनी है आपने, इसको मैक्सिमाइज करिए, ये देखिए फिजिकल पीसी ऐसा दिखेगा आपको। ये बंद करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं ऑन ऑफ, देखिए ऑफ ऑन ऑफ ऑन इस तरह से, ठीक है। देन आप ये कार्ड लगा हुआ है आपका जो कि इधर गया है आपके स्विच की तरफ, ये ऐसे ही इसके अंदर भी इंटरफेसेस हैं जो अभी हम बात नहीं करने वाले हैं। कॉन्फ़िग यहाँ से आप मतलब क्या है जीयूआई के बेस पे आईपी डाल सकते हो, जैसे यहाँ पे आईपी डाल दी, डीएनएस डाल दिया, ठीक है। ये आईपी एड्रेस देखिए आप ज़रा, पर डेस्कटॉप में आपको आईपी अगर जीयूआई से डालनी है तो यहाँ की बजाय कहाँ पे प्रेफर करना है आपको, ये देखिए इसमें आप यहाँ पे भी डाल सकते हो नो डाउट, पर हम कहाँ पे प्रेफर करते हैं डेस्कटॉप में जाके आईपी कॉन्फ़िगरेशन में, ये देखो, ठीक है। गेटवे डालना है यहाँ पे, डीएनएस डालना है तो यहाँ पे, ओके देन. तो अगर आपको कनेक्टिविटी चेक करनी है तो आप जाएंगे डेस्कटॉप में, इसी को क्लोज करिए और देखो dial up terminal and command, आपको कहाँ जाना है कमांड में हमेशा। जैसे अगर मेरे को मेरे पीसी का दिखाऊं, मैं आपको विंडो आर करूं, सीएमडी लिखूं यहाँ पे, तो ये कमांड मोड ओपन होगा मेरे पीसी का, इस तरह से देख पा रहे हैं आप। तो इसी तरह से ये जो Packet Tracer का पीसी था उसका कमांड मोड ओपन करने के लिए आपको कहाँ पे जाना है, मैं बंद करता हूँ एक बार, देखिए पीसी पे गए और आपको जाना है कमांड प्रॉम्प्ट में, ठीक। लिखेंगे हम पिंग स्पेस जो आईपी आपकी डेस्टिनेशन की है, जहाँ की कनेक्टिविटी आपको चेक करनी है। ये देखिए पिंग आ रहा है, तो मतलब आपका दोनों डिवाइसेस कनेक्टेड है। फिर अगर आपको पैकेट भेज के देखने हैं कनेक्टिविटी, ये एक और अच्छा फीचर जो Packet Tracer प्रोवाइड करवाता है हमें। कैसे, आप यहाँ पे क्लिक करिए, पैकेट पे क्लिक करिए, सोर्स कहाँ से और डेस्टिनेशन कहाँ तक की कनेक्टिविटी। देखिए सक्सेसफुल अगर आता है तब तो सही है, और अगर कोई यहाँ पे फेल्ड का आता है तो इसका मतलब कोई ना कोई इश्यू है। अच्छा, ये तो उसने पैकेट ऐसे भेज के दिखा दिया आपको, है ना। यहाँ से यहाँ भेजेंगे आप अगर तो नो फंक्शनल पोर्ट, इस पर कोई आईपी नहीं है, तो वैसे भी यहाँ पे कम्युनिकेशन नहीं आएगा क्योंकि पोर्ट डाउन है और कोई राउटिंग अभी नहीं है। इस पर चेक करेंगे अगेन तो सक्सेसफुल है। अच्छा, मेरे को ग्राफिकल व्यू चाहिए पैकेट का, तो ये रियल टाइम और सिमुलेशन, देखिए दो मोड आते हैं। मैं इसको क्लोज करूं, रियल टाइम, इवेंट लिस्ट और सिमुलेशन। बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे मिलेगा ऐसे रियल टाइम में, जो पिंग मैंने करके दिखाया था वो आपको रियल टाइम में मिलेगा। पर लेकिन अगर पैकेट भेज के देखने हैं रियल टाइम में, ऐसा नहीं है कि पैकेट नहीं भेज सकते, देखिए भेज सकते हैं आप, लेकिन आप उसको फ्रंट एंड पे नहीं देख सकते, सिर्फ उसका रिजल्ट दिखेगा। उसको फ्रंट एंड पे देखना है तो सिमुलेशन पे जाइए, और ये हटाना है, क्लोज करना है तो इसको या तो यहाँ से क्लोज कर दो, नहीं तो फिर आप सिमुलेशन और ये इवेंट लिस्ट पे क्लिक कर दो, यहाँ से भी चला जाएगा। पहले जो भी अननेसेसरी पैकेट है सबको डिलीट करिए, एक नया पैकेट पिक करिए सोर्स से लेके डेस्टिनेशन तक। अब देखिए यहाँ पे इन प्रोग्रेस कब तक, ये देखो बैक, आपका प्ले एंड पॉज और ये आपका फॉरवर्ड। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करिए, समझ पा रहे हैं कहाँ तक गया, स्विच तक, फिर कहाँ गया, पीसी पे, पीसी ने फिर वापस भेजा स्विच को, स्विच ने भेजा फिर इसको, इसका मतलब सक्सेसफुल। तो ये सारे कनेक्टिविटी तो हम जैसे आप पढ़ते रहेंगे ccna की बाकी वीडियोस देखेंगे तो पता चलेगा कि कैसे ये पैकेट के सारे काम, आर्प कैसे है, आईसीएमपी कैसे है और ये सब कुछ टेबल कैसे बनती है। ओके, तो अभी मैंने सिर्फ क्या बताया कि आप कैसे पैकेट की हेल्प लेके कनेक्टिविटी को बिल्कुल एक ग्राफिकल तरीके से समझ सकते हैं, राइट। और ये कैसे हेल्प करता है, देखो यहाँ से यहाँ आपको कनेक्टिविटी चेक करनी थी राउटिंग के बाद, तो ये आपको ट्रेस रूट का एक तरह से काम देता है कि आप एक्चुअल में पैकेट पढ़ सकते हो। देखो कैसे, यहाँ से अगर आप ऐसे भेजते हो ना पैकेट, देखो इस पर क्लिक करोगे आपको पूरी ओएसआई मॉडल की डिटेल दिखाई गई है। देखिए one two three four five six seven सारी लेयर्स। अब ऊपर वाली लेयर पे तो हमें कुछ करना नहीं है, ये तो आपकी क्या है, होस्ट की लेयर्स है। ये नेटवर्क लेयर है, इनकी सारे डिटेल दिखाएगा आपको। नेटवर्क लेयर पे आईपी की डिटेल दिखाएगा, डाटा लिंक लेयर पे मैक की डिटेल और लेयर वन पे आपके कनेक्टर की डिटेल। तो ये पढ़िए आप ज़रा इन सबको, ये बहुत हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट लेयर पे क्लिक करो, फिर और आगे क्या काम है, फिर और क्या है, ये सब कुछ। आउटबाउंड इनबाउंड, ये सारा आप देखिए ज़रा जा जा के, इनमें बहुत सारी डिटेल मिलेंगी आपको, ठीक है। और बाकी ये सब हम धीरे धीरे अपनी वीडियोस में डिस्कस कर भी रहे हैं, बाकी वीडियोस अगर आप देख रहे हैं तो। ओके देन, ठीक है। तो उसके बाद अगर आप देखें, ये आपका देखिए ये एम्प्टी पैकेट है और ये आपका फुल पैकेट, आपको हमेशा यही लेना है। ये पैकेट लेंगे तो क्या दिक्कत है, देखो क्लिक करोगे, पहले वाले एक बार डिलीट कर दो सारे, क्लिक किया, ये देखो पहले आपको सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी। आप कर सकते हैं यूज, इसका ऐसा नहीं है। डेस्टिनेशन क्या है, जैसे मुझे टेन डॉट टू पे भेजना था, सोर्स क्या थी, टेन डॉट वन से जाना था, वो तो तब अपने आप सेलेक्ट कर लिया था ना। यहाँ पे क्लिक किया सोर्स टेन डॉट वन, यहाँ पे क्लिक किया डेस्टिनेशन टेन डॉट टू।
अब ये सीक्वेंस नंबर मुझे नहीं पता, ठीक। क्रिएट पीडीयू करोगे, सीक्वेंस नंबर डालो, तो मान लो मैं पहला डालता हूँ, फिर क्रिएट करो, अभी कुछ और वैल्यू मांग रहा है मेरे से, ठीक है। तो ये वैल्यू मान लो मैं दस कर दूँ, क्रिएट करो, समझ पा रहे हो। अभी भी क्या वैल्यू है आपकी, टाइम इज़ ज़ीरो, टाइम का है आपका। अब देखो यहाँ पे आप कुछ और कर दीजिए, क्रिएट पीडीयू, देखिए ये इस तरह से आपको गड़बड़ सी देता रहेगा, टाइम लगाता रहेगा। जैसे मैं यहाँ पे वैल्यू चेंज करता हूँ, ये देखिए अब जाके आपका ये पैकेट बना है, ठीक। फिर आप यहाँ से यहाँ क्लिक करिए, ठीक। तो लफड़ा है, मैं कभी यूज़ नहीं करता इसको, रिकमेंड नहीं करता, I don't know, but yes ये जो टूल है ये बहुत हेल्पफुल है आपके लिए, ये वाला पैकेट, ओके। चलिए तो उसके बाद देखिए अगर मैं बात करूं तो अभी तक हम क्या कर चुके हैं, डिवाइसेस कैसे सेलेक्ट करें, डिवाइसेस के साथ केबल्स कैसे यूज़ करें, कौन सी केबल किन डिवाइसेस के बीच में लगती है, ऑटोमेटिक केबल कैसे लगाएं, और फिर हमने क्या देखा कि राउटर सॉरी Packet Tracer में लॉजिकल और फिजिकल व्यू कैसे चेक करें, नेटवर्क डायग्राम कैसे बनाएं अगर आपको रैक की हेल्प से बनाना है, और फिर हमने देखा लास्ट में कि पैकेट्स को कैसे आप एक पैकेट के थ्रू कनेक्टिविटी चेक कर सकते हैं Packet Tracer में, राइट। तो empty packet and full packet, ये सब। अभी थोड़ा सा फॉर्मेटिंग की बात करते हैं Packet Tracer में कि आपको एक टोपोलॉजी बनानी है एक अच्छे से, मीन्स कि देखकर बिल्कुल लगे विजुअली कि हाँ ये सब कुछ आप करना चाह रहे हैं। तो जैसे आप ये देखिए, ये वाले ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको, पर ये हाईलाइटेड नहीं है ना इसमें, व्हाट इज़ द रीजन. एक बार मैं इसको बंद करके ना दोबारा चलाता हूँ Packet Tracer को ना, जस्ट ए मिनट। ओके, आप देख सकते हैं अभी ये आपके इनेबल्ड हैं। तो मैं एक बार अपनी पहले वाली टोपोलॉजी ओपन करता हूँ, उसमें मैं ट्राई करता हूँ कि ये चलेंगे कि नहीं चलेंगे। तो टेस्ट सी एच के नाम से मैंने वो टोपोलॉजी बनाई हुई थी, यस। तो कई बार अगर ऐसा लगे कि जो आउटपुट आप चाहते हैं Packet Tracer में वो नहीं आ रही है ना, तो ये हिंट है, आप टिप है, हमेशा याद रखिएगा कि आप Packet Tracer को जस्ट अपनी टोपोलॉजी को सेव करके रिस्टार्ट कर लीजिए, दैट्स इट. आप यहाँ पे जाएंगे तो आपको सेव करने का ऑप्शन देगा, यस, आप इस पर क्लिक करेंगे और जिस भी नाम से आपको सेव करना करके क्लोज, दोबारा से जब आप इसको ओपन करेंगे फिर आप कंट्रोल ओ में जाके और उस वाली टोपोलॉजी को ओपन कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, अपने नाम के साथ। ओके, जैसे मैं क्या चाहता हूँ अभी कि मुझे इसको लैन की साइड बनाना है, तो सेलेक्ट किया, या फिर आप यहाँ से ही जाइए डायरेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए किसी पे भी क्लिक करेंगे आपको इसी तरह का ऑप्शन मिलेगा। अभी भी यही आया है, बस आप याद रखिए इसमें इस पर क्लिक है और अगर आप सर्कल पे करते हैं तो आपको सर्कल पे क्लिक मिलता है, राइट। फिर अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यही है, लेकिन ऊपर वाले पे क्लिक। फ़र्क क्या है देखिए ज़रा एक एक करके बताता हूँ। इसका मतलब ये है, ये देखो ये आपका फ्री राइटिंग टूल है, ये देखो इस तरह से।
तो ये I don't recommend to use this, मैं नहीं बोलता, आप या तो ये यूज़ करिए या ये। और ये कभी-कभी आप ये पेंसिल वाला, जैसे मैं बोलता हूँ आपको ये बनानी है सर्कुलर कोई भी फॉर्म, तो इस पर क्लिक करके, और देखो नो फिल और आउटलाइन का मतलब अभी अगर आप करेंगे क्लिक करके और आप इसको ऐसे पेंट में करते हैं ना, जैसे सर्कल बनाते हैं उसी तरह से, पर अभी क्या हुआ है, लेकिन जस्ट आपको आउटलाइन दिखी है, क्योंकि क्लिक किस पे, आउटलाइन पे, और फिल कलर नहीं है। तो मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ, हटाता हूँ, इससे हटा दूँ आउटलाइन से, ठीक है। फिर अगर आप करते हैं तब भी क्या आएगा, आउटलाइन, क्योंकि बाय डिफॉल्ट Packet Tracer किसको लेता है, आउटलाइन को। फिर आप इसको भी हटाएंगे और क्लिक करेंगे फिल कलर पे। जैसे मैं इसको अभी लेता हूँ तो ये कौन सा कलर लिया इसने, ब्लैक। अभी आप देखिए आपका आउटलाइन नहीं है, और सेलेक्ट फुल कलर में कौन सा आएगा आपका, बाय डिफॉल्ट वाला। अब मान लो मुझे कौन सा चाहिए आपका, ये पर्पल, क्लिक किया और यहाँ पे आप देखिए पर्पल ले सकते हैं, समझ पा रहे हैं, इस तरह से। दूसरा मान लो मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ आपका ये रेक्टेंगल, अगेन वही है, ये रेक्टेंगल होगा। कलर चेंज करना है, ओके, आप यहाँ से कलर चेंज कर लीजिए, दिस वन, ओके, तो आप यहाँ से ये एक रेक्टेंगल भी बना सकते हैं। तो ये थोड़ा फॉर्मेटिंग के लिए है Packet Tracer में, राइट। और अभी अगर आपको फालतू डिलीट करना है तो क्रॉस पे जाइए, ये डिलीट कर दीजिए आप जस्ट इस तरह से। अच्छा, फॉर्मेटिंग का सेकंड पार्ट है कमेंटिंग। आप इस पे ना जो चाहे वो लिख सकते हैं। जैसे इस पीसी पे कौन सी आईपी दी थी हमने, टेन डॉट वन ना, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कमेंट वाले सेक्शन में जाके, देखो ये है आपका कमेंट, ये दिख रहा है, इस पे क्लिक करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, कमेंट मिलेगा इस तरह से। तो टेन डॉट टू इस तरह से आप यहाँ पे लिख सकते हो, ये क्या है आपका लैन, यहाँ पे लिख सकते हो ये आपका क्या है वैन। तो जैसे नोटबुक में लिखते हैं ना, एक तरह से आपके नोट्स बन रहे हैं Packet Tracer के ऊपर, आप देख सकते हैं। तो कल को जब बाद में अब, अब मान लो एक महीने बाद या थोड़े टाइम के बाद अपनी टोपोलॉजी आप ओपन करते हैं तो देखते ही समझ जाओगे कि हाँ आपने कहाँ पे क्या कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह की हुई है, आपको अंदर ही सारी चीज़ें चेक ना करनी पड़े। तो ये वाला पार्ट हुआ अभी हमारा फॉर्मेटिंग कमेंट वाला। अच्छा, एक और थोड़ा सा माउस का काम समझते हैं Packet Tracer में। देखो इस राउटर के ऊपर माउस लेके जाइए, ये देखो आपको सारी ऑलमोस्ट जो मेन मेन कॉन्फ़िगरेशन से दिखा देगा। जैसे देखो ये बता देगा कितने पोर्ट्स हैं, कितने तरह के पोर्ट्स हैं, कोई आईपी आपने दे रखी है कि नहीं दे रखी है, राइट। मैक एड्रेस क्या है, आईपी फोर दिया या आईपी सिक्स दिया। जैसे इस पे है, इस पे आईपी दे रखी थी ना मैंने, देखो आपको दिखा रहा है आईपी क्या है टेन डॉट वन, ओके ठीक है। तो इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं माउस का। अच्छा, माउस में और क्या है, यहाँ पे देखिए कहीं पे सर्च का ऑप्शन मिलेगा आपको, न्यू क्लस्टर, क्लस्टर का भी छोड़ दीजिए आप, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ऑप्शन देखिए इसमें है, जैसे मैं बताऊँ ना, ये वाला सर्च का ऑप्शन है, राइट, इंस्पेक्ट वाला। इसमें क्या है, आप इसके ऊपर इसको क्लिक करके राउटर पे क्लिक करेंगे ना तो ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो। वैसे तो राउटर की राउटिंग टेबल चेक करनी है, राउटर पे जाके आपको सेकंड मोड में शो आईपी रूट करना पड़ेगा, वहाँ से दिखाएगा रूट, पर इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से भी दिखा देगा सारा। तो इस वाले में आप देखना ज़रा कहाँ पे मिलेगा ये ऑप्शन, मैंने ट्राई नहीं किया लेटेस्ट वर्जन में। ये तो नहीं है इंस्पेक्ट, ओके यस यही है। ये देखिए आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं नेट की टेबल, आर्प की टेबल, ओके। जैसे इसी पे अगर मैं चेक करूँ पीसी पे, आप आर्प टेबल चेक कर सकते हैं, ओके। तो एक ये काम है आपका, इंस्पेक्शन का काम कर सकते हैं आप। तो डिलीट कैसे करना है और उसके बाद फिर देखिए, और अब देखिएगा सारे आ, इन इंफॉर्मेशन पे आप क्लिक करिए ज़रा, कॉपी पेस्ट का है या आपको अंडू करना है, रीडू, साइज़ बढ़ाना है आपको, देखिए जूम इन करना है अगर, जूम आउट करना है अगर, राइट। और फिर ये आपका व्यू पोर्ट, ये करके देखना एक बार, ये देखिए है ना, मीन्स क्या हुआ, पूरी स्क्रीन आपको शॉर्ट में दिखा देगा। जैसे बहुत बड़ी स्क्रीन हो ना, कई बार आपको नहीं दिख रहा है ऊपर नीचे, तो ये आपको नीचे क्या है और ऊपर क्या है वो सब कुछ भी दिखा देगा सिंगल स्क्रीन में। अब जैसे मान लो बहुत सारा काम करना है आपको और इसको सिंगल एंट्री देना है मान लो, तो इसको सेलेक्ट करके ना, ये दिख रहा है न्यू क्लस्टर, इसमें क्लिक कर दो, ये देखो सिंगल क्लस्टर आपका आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। आप एक क्लस्टर बना सकते हो। ये कभी मैंने यूज़ किया नहीं है वैसे, but yes you can do that. <clears throat> Sorry. अब ये क्या है आपका कमांड लॉग, ठीक है, ये देखते हैं हमारे काम का, नो। तो देखिए ज़्यादातर जो हम यूज़ करते हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, ओके। अभी कुछ I don't know ऐसा बचा है क्या जो हमारे बताने लायक हो, जो हम बार बार यूज़ करते हो, I don't think so. और इसमें नीचे मैं सब कुछ केबल्स और ये सब बता चुका हूँ आपको, ठीक है। अभी फाइनली, फाइनली इस वाले पार्ट में देखिए हम बात कर लेते हैं कि क्या बताने लगा था मैं, जस्ट ए मिनट। हाँ, आपके बोल रहा था ना मैं, Packet Tracer की जो स्ट्रेंथ है वो है ऑप्शंस में प्रेफरेंसेस, राइट। तो प्रेफरेंसेस कैसे यूज़ करना, देखिए अभी कई बार होता क्या है, ये पोर्ट नहीं दिख रहे आपको, तो ये पोर्ट कैसे देखे स्क्रीन के ऊपर, प्रेफरेंसेस में जाइए ऑप्शंस के अंदर, और यहाँ पे देखिए ऑलवेज शो पोर्ट लेबल, इस पे अगर मैंने हटा दिया, क्लोज किया, ये देखो कोई पोर्ट नहीं दिखा रहा ना यहाँ पे, रेड रेड या ग्रीन ग्रीन सिर्फ। फिर आप ऑप्शंस में जाएंगे, प्रेफरेंसेस में जाएंगे, अगर इंटरफेस के अंदर ऑलवेज शो पोर्ट लेबल्स, ये आपको करके रखना है, ओके। क्लोज कर दोगे तो आपको दोबारा से ये एफ ए ज़ीरो बाई ज़ीरो है, ये F A zero by one है, ये आप देख सकते हो। फिर और क्या आता है इसके अंदर ऑप्शंस में, प्रेफरेंसेस के अंदर। अच्छा एक और चीज़ देखिए ज़रा, क्लिक करिए राउटर पे, सी एल आई में जाइए, अच्छा बंद कर रखा है हमने, ऑन कर लेते हैं।
तो ये ऑन होने का टाइम देते हैं इसको थोड़ा सा, तब तक मैं चलता हूँ दूसरे राउटर पे। इसको भी आप ऑन कर दीजिए, ये देखिए, ठीक है। तो ये राउटर ऑन हो चुका होगा हमारा, इसमें लिखना है अपने को नो, ओके। तो यहाँ पे देखिए ज़रा, ये स्क्रीन कैसे दिख रही है आपको, ब्लैक और उस पर आपके येलो कलर का फॉन्ट है। ये आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं, ये साइज जो है फॉन्ट का ये आप चेंज कर सकते हैं। कैसे, देखिए ज़रा, ऑप्शंस में जाइए, प्रेफरेंसेस पे जाइए और फॉन्ट वाला देखिए, पहले क्या था इंटरफेस, एडमिन, फिर हाइड और फिर फॉन्ट। फॉन्ट पे साइज आप देखिए बाय डिफॉल्ट कितना 8, आप अगर यहाँ से देखेंगे तो कितना है, बढ़ा सकते हैं, ओके। जैसे मैं अगर यहाँ पे करता हूँ 9, यहाँ पे करता हूँ 10, 11, 12, इतना कर लेता हूँ। और उसके बाद जो आप देखिए, अच्छा ये तो एप्लीकेशन का बढ़ा ना, CLI का बढ़ाना है मेरे को, CLI का 16 है, एप्लीकेशन का तो 8 ही रहने दो आप। CLI में आप 16 की जगह मान लो कर लो 20, CLI जो कमांड वाला मोड था ना। iOS का टेक्स्ट कैसा है, येलो है अभी, ओके। मेरे को चेंज करके कैसा करना है, ऑरेंज करना है। और iOS background कैसा है, मेरे को वाइट करना है जैसे, और अप्लाई करिए, क्लोज कर दो, अप्लाई हो चुका होगा वो, राइट, ठीक है। क्लिक करिए, ये देखिए चेंज हो गया। और ये क्या एक राउटर के लिए हुआ या सभी के लिए? सभी। तो ये ग्लोबल चेंज आता है इसमें, ठीक है। दोबारा बताता हूँ, ऑप्शंस में जाइए, प्रेफरेंसेस में, फॉन्ट पे, अगर आपको इंटरफेस लेबल वाला करना है तो यहाँ से ये देखिए, और फॉन्ट में जाके आपको करना है ये यहाँ पे। तो मेरे जो मुझे पसंद है वो येलो है आपका फॉन्ट का कलर और बैकग्राउंड आपका black. So this is what I like. आप अपने प्रेफरेंसेस के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। So again it will be yellow and black, okay. तो अभी कुछ और इसमें बचता है कि नहीं बचता है, I don't know, जो हम करते हैं। अच्छा एक और चीज़ है, ज़रा ध्यान से देखिए, बहुत बार जैसे ना आपको यूज़ करने को मिलेगा फास्ट फॉरवर्डिंग का ऑप्शन। एक पीसी लगाना है एक स्विच के साथ इस तरह से, है ना, तो ये ग्रीन नहीं हो रहा जल्दी से। आप क्या करिए, ये ऑप्शन दिख रहा है रियल टाइम में ही काम करेगा। एक और चीज़ बता देता हूँ, ये जो अभी बताने वाला हूँ आपको रियल टाइम में, इस पर क्लिक करिए एक दो बार, ये देखिए जल्दी से आपको ग्रीन हो गया। ये करना हो या फिर आपको जैसे ये राउटर है, अभी मैं इस राउटर को सिमुलेशन में जाते हैं देखिए, और इवेंट लिस्ट पर क्लिक कर दो। राउटर को अगर आप ऑफ करके ना ऑन करते हो तो ये ऐसे ही अटका रहेगा, ऑन नहीं होगा। कब तक? जब तक आप इसको रियल टाइम में नहीं लाएंगे। It means सारे काम, पैकेट भेजना रिसीव करने को छोड़ के बाकी सारे काम आपको कहाँ करने हैं, रियल टाइम में करने हैं। ओके, पिंग का काम सारा रियल टाइम में और पैकेट का सिमुलेशन में, राइट। ओके, तो कभी भी लगे कि कुछ हो नहीं रहा है तो ये जरूर चेक कर लीजिएगा आप, ये मोड चेंज करना।
ठीक है, तो आई होप कि हमने सब कुछ कवर कर लिया है। यहाँ पे मुझे कोई और ऐसा ऑप्शन दिख नहीं रहा है जो आपको लगे कि ये ना बताऊं तो वो कुछ छूट जाएगा हमसे ना। ये केबल्स का हुआ हमारा, देखिए जो काम का है वो हमने सब कुछ देख लिया, फिर भी अगर आपको लगे कि कुछ और ओवरव्यू किसी बात का चाहिए आपको, किसी पॉइंट का, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, राइट। तो ओके, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए एंड मस्त रहिए। Bye bye, take care.